इस वीडियो में मैंने one of my favourite puzzle cover करी है और इतनी मुझे अच्छी लगी थी ये, इसलिए मैंने इस पर वीडियो बनाने का डिसाइड किया। देखिए पजल में करना क्या है, पहले सीधे मुद्दे पे आते हैं। कहता है भाई एक स्क्वायर है ना, उसको चार छोटे स्क्वायर्स में, स्मॉल स्क्वायर्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। एक बड़ा स्क्वायर है, बड़ा स्क्वायर कौन सा है आपने देखा होगा, यहाँ से लेके यानी कि ये बड़ा स्क्वायर है, इसके चार टुकड़े कर दिए, चार स्क्वायर बना दिए। मैंने इसको ए नाम दिया है, इसको बी, इसको सी और डी। कहता है वन फोर्थ पार्ट इन तीन स्क्वायर्स का वन फोर्थ पार्ट है ना, वो शेडेड करा है। कौन कौन से कहते हैं कि इसका वन फोर्थ पार्ट है, यानी कि ए वाले का वन फोर्थ पार्ट और बी वाले का वन फोर्थ पार्ट, यानी कि ये वाला, और सी वाले का, ये वन फोर्थ पार्ट सिर्फ तीन स्क्वायर में मैंने शेडेड करा है। पजल क्या है वो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं। देखिए मजेदार चीज क्या है, पजल ये है कि भाई आपको इसके चार लेवल है। पहला लेवल आपसे पूछता हूं, पहला लेवल देखिए क्या है। कहता है कि भाई डिवाइड करो किसको, ए वाला जो बॉक्स है ना, उस ए वाले बॉक्स को दो ऐसी शेप्स में डिवाइड करो जिनका एरिया इक्वल हो, आइडेंटिकल भी होंगी वैसे तभी तो एरिया होगा। तो ये लेवल वन है, ऐसे चार लेवल पूछूंगा। अनशेडेड, देखिए ध्यान रखना, अक्सर बच्चे मुझे क्लास में कहते हैं सर पूरे को डिवाइड करना नहीं, मैंने कहा अनशेडेड को। अनशेडेड का मतलब है, जैसे को मैं आपको बता भी देता हूं, जो मैं बाउंड्री ड्रॉ कर रहा हूं ना, इस व्हाइट वाले पोर्शन को आपको टू इक्वल हाफ में डिवाइड करना है। ये है पजल। वीडियो पॉज कर लीजिए, आपको अगर लगता है कि आंसर है तो लीजिए मैं इसका आंसर बताता हूँ। सब ये इसमें से पूरे 95% तक बच्चे बताते हैं। सर आंसर क्या है, अगर मैं इसको ज्वाइन कर देता हूं ना, तो देखिए दो आइडेंटिकल बन गई, वन और टू, एग्री कर रहे हो, दोनों आइडेंटिकल है, तो ये इसका आंसर आ गया। फिर आपको जस्टिफाई, एक बच्चा मुझे पूछे सर कैसे आप कह रहे हो आइडेंटिकल है, जस्टिफाई करके बताओ, तो मैं अक्सर उनको कहता हूं कि देखो भाई एक बॉक्स तो ये और एक इसके साथ आधा, सिमिलरली एक बॉक्स ये वाला डबल डैश वाला और ये इसके साथ आधा, तो I think they said कि हाँ जस्टिफाई है सर, करेक्ट है। ये 95% कर लेते हैं। देखिए अब लेवल टू की बात करते हैं। देखिए लेवल टू में बताता हूँ, ये जो लेवल टू है ना, ये मेरे को करीब करीब 99% बच्चों ने आंसर कर दे दिया था। क्या है लेवल टू में, कहता है भाई आप जो बी वाला पार्ट है ना, बी वाला स्क्वायर, उसको थ्री इक्वल ए शेप्स में डिवाइड करना है। आपको बताता हूं मैं बी वाला कौन से की बात कर रहा हूं, अनशेडेड पार्ट को डिवाइड करना, ये ध्यान में रखना आपको जनरली। तो इसको मैक्सिमम ने आंसर दे दिया था, उन्होंने कहा सर ये इजी है, उससे भी कैसे किया था, I hope पहले आप वीडियो पॉज कर लीजिए, मैं आंसर बता देता हूं। आंसर उन्होंने कहा सर देखिए अगर मैं इनको ज्वाइन कर दूं और ये ऐसे ज्वाइन कर दूं तो तीन पार्ट जो है ना वो मेरा मानना है कि यहाँ पे बन गए हैं, एग्री। तो लेवल टू में जनरली मैक्सिमम बच्चों ने आंसर दे दिया। लेवल थ्री में सिर्फ मेरी क्लास में दो बच्चे थे जिन्होंने आंसर दिया था।
और मैं बड़ा खुश था कि बहुत अच्छा उन्होंने आंसर दिया। लेकिन देखिए है क्या, कहता है भाई जो सी वाला बॉक्स है ना, उस सी वाले बॉक्स को चार इक्वल एरिया में डिवाइड करो शेप्स में। सी वाला बॉक्स यहाँ से शुरू होता है, इसको मुझे चार में डिवाइड करना है। ये है मेरा एक्चुअल में पूरी पजल का जो कहते हैं ना सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट। और इसको मैं अक्सर बताता हूँ क्यों बच्चे अटक गए, I don't know what was the reason, but मैं इसका आंसर बता देता हूँ आपको। सो लीजिए आंसर बताता हूँ, पहले पॉज कर लीजिए, पहले खुद ट्राई कीजिए। पजल की यही खासियत है, पहले आप खुद ट्राई करो। और अंदर की बात यह कि एक पजल है ना, एक चैप्टर का काम करती है। पजल कर लिया यानी कि कम से कम एक चैप्टर तो मैथ्स का हो गया, कम से कम थिंकिंग प्रोसेस तो इवॉल्व होती है। तो सुनिए भैया आंसर कितने में, चार इक्वल में। अगर आप ऐसे कर देते हो जैसे एक बच्चा मेरे को करके ले आया कि सर ये वन मैंने यहाँ कर दिया, एक यहाँ पे कर दिया, एक यहाँ पे कर दिया, ये बिल्कुल रॉन्ग होगा। सर क्यों रॉन्ग होगा? एक ट्रायंगल है, एक क्वाड्रिलेटरल है, तो इस तरह का आंसर नहीं होगा, जस्टिफाई नहीं होगा। मैथमेटिक्स कहता है कि भाई जो आप कर रहे हो ना उसको जस्टिफाई तो करना जरूरी है। तो करेक्ट आंसर बताता हूं। करेक्ट आंसर ये कहता है कि सबसे पहले काम करता हूं मैं, इसको तीन बॉक्स में कर लिया, राइट। ये आप एग्री कर रहे हो, तीनों का इक्वल बराबर है। हर एक बॉक्स को मैं चार में डिवाइड कर लेता हूं। ये लीजिए मैंने इसको चार में डिवाइड कर लिया। सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो? कि आपको लॉजिक बताऊंगा इसको। तो मैंने ये इसलिए करा कि चार चार आठ और चार इसी के पार्ट हो जाएंगे तो टोटल ट्वेल्व पार्ट हो जाएंगे ना। मुझे ये जो है ना ट्वेल्व पार्ट फोर में करने हैं। तो देखिए अगर आप नोट करना वन यानी कि जो शेप है ना जिसके ऊपर मैं आउटलाइन कर रहा हूं, ये मैं आपको वन इस तरह से लिख के देता हूं जिससे कि आपको दिक्कत नहीं होगा और जस्टिफाई करने में इजी रहेगा। ये मेरा हो गया पहला पार्ट जिसपे मैंने वन लिखा है। I hope I agree करोगे। ये एल टाइप का बना। देखिए टू टू लिख रहा हूं ना, ये भी तो अगर आप देखो आइडेंटिकल शेप बनी है। थ्री थ्री लिख दिया तो इसको भी मिला के ये भी तो एल शेप है, ये भी तो। और ये मेरा क्वेश्चन क्या था कि चार इक्वल पार्ट में डिवाइड करो, तो देखिए मैंने चार पार्ट बना दिए। ये जो डॉटेड लाइन बनाई है ना, ये तो सिर्फ समझाने के हिसाब से बनाई है, आप इसको इरेज कर सकते हो, यानी कि कोई इसमें समझाने का ही पर्पस था कि मैंने भाई ये बताना था कि जस्टिफाई क्या करना था कि इक्वल कैसे है। I hope ये बॉक्सेस मैंने बनाए थे सिर्फ इक्वल के चक्कर में। तो ये तो हो गया मेरा आंसर। ये थोड़ा सा लेवल ऑफ डिफिकल्टी कह लीजिए इसमें ज्यादा थी, ठीक है, इसमें चलो क्वालिफाई नहीं कर पाई। अब नेक्स्ट लेवल पे आ जाते हैं। ये बड़ा बच्चे काफी दे डी वाला है ना, नेक्स्ट लेवल देखिए बड़ा मजेदार है। डी वाले में आपको डिवाइड करना है फाइव इक्वल शेप्स में।
ये लास्ट है। सर इसमें शेडेड नहीं है तो कोई बात नहीं, पूरे को करना है। तो पता नहीं मैक्सिमम बच्चे अटक गए, बट जो हाजिर जवाबी थे ना, जो बिल्कुल कहते हैं ना कि सर कॉमन सेंस वाले थे, उन्होंने कहा सर ये तो सबसे ईजी है। मैंने कहा भाई कैसे? तो देखिए आपको आंसर बताता हूँ कैसे से। फाइव इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है ना, तो कहता है सर यहाँ तो आपकी ने कंडीशन डाली नहीं, फाइव इक्वल पार्ट तो बहुत तरीके से कर सकते हो। तो उन्होंने बहुत वेज बताए और लगभग सबके ठीक थे। तो देखिए मेरा आंसर क्या है। पहला आंसर अगर मैं इस तरह से कर देता हूँ, वन पार्ट, ठीक है, two part, three part, four part, five part, I think ये इक्वल होंगे। भाई मैं हॉरिजेंटल भी कर सकता हूँ, वर्टिकल भी कर सकता हूँ। तो ये सारे के सारे अगर आप ध्यान दीजिए, ये पांचों पार्ट बराबर हो गए, एरिया में भी बराबर हो गए क्योंकि रेक्टेंगल है। इस पजल में सबसे ज्यादा मजेदार जो था ना वो सी बॉक्स वाला था, जो सबसे ज्यादा बच्चों ने कहा कि सर हो ही नहीं रहा। और डी वाला जब मैंने आंसर बताया सो दे वर लाफिंग कि सर डी वाला तो, क्योंकि मैंने लेवल ऑफ डिफिकल्टी इतना बढ़ा दिया था, सबसे इजी तो उनको डी वाला मिला। सो I hope ये आपको पजल अच्छी लगी होगी। So thank you very much.